जै स्री किष्णा रादे रादे स्वागत है आप सभी का मेरे सुपरलोगी चैनल में दोस्तो कैसे हो आप सभी आई होप आप सब अच्छे होंगे अम्मीद करते हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक लक्षण बताने वाले हैं जो की आगर आपने एक बेबी बॉय को कंसिब किया है या एक बेबी गर्ड को कंसिब किया हुआ है दोस्तो पुराने जमाने में जो दादी मा होती थी नानी मा होती थी और आज के टाइम मेर जो दादीमा होती है दाइमा होती है उनके दौरा ये लक्षन बताया गया है अब हम ये तो नहीं कह सकते ही कितना सही थावित होगा लेकिन आप कुछ हद तक अंदाजा लगा चकते हैं अपनी जिग्यासा को कम कर सकते हैं हम्हारे चैनल पहले हिbare चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो मेरी अगली आने वारी वीडियो की नोड्किकेशन पाने के तो यह तो दोस्तों इस लक्षण को काफी सारी दो सब्सक्राइबर थे कि हमारे कच्चे चावलों से हम कैसे जान सकते हैं मुझे कच्चे चावल खाना अच्छा लगता है या कोई कहता है मुझे कच्चे चावलों से बॉमिटिंग होती है तो इस वीडियों में यही किलियर करने वाले हैं कि आप कैसे जान सकते हैं कच्चे चावल द्वारा ऐसे परतती होती है खाने के कही चीजों की आधानिन्स अगर आपको परेगनेंट नहीं थे उससे पहले अगर फiği को चाहरा भौना अच्छा लगता था पसंद आता था नहीं आता था लेकिन जब भी आप प्रेगनेंट हुई है अब आपको पसंद आता है चावल खाना वो भी आपको उबले हुए चावल खाती है या आप कच्चे चावल खाती है या कच्चे चावल खाती है जैसे बनाती है कई बारी खा लेती है तो वो आपको अच्छे लगती है दोस्तो य करता है यह हैं दोस्तों यह सफ secенноёт economics करेंग में या जो मन घटा है यह बेविभी बॉइ के टाइम पर करता है यांनि ले बेटे को दोस्तों लुक्ति अजय तो छो okay ली उसमें देखंग मोसरी यह के टुब होता है बना हुनगा सकते है उतकि पता है का जमाऊ भी otheकता सावन से नुकसान भी होता है कि फ़ल नहीं खाने चाहिए लेकिन काफी सारी महिलाओं के कमेंट थे की कच्चे चावल हमें कि अपने बेबी वॉए को इस यह से से ही खा लेते थे और पूरी प्रेग्नेंसी हमने खाया तो आपके साथ हमने यह शेयर किया है जैसरी किष्णा राधे राधे